हेला स्टुडैंट्स आर्से एजुकेशन हब में आपका स्वागत है प्रिविध्यार्तियों क्रसी रसाइन में लेशे नम्बर चय अमले एवं लवन प्रोयत मर्दाएं डिसक्रस कर रहे थे उसमें आज का टोपिक है लवनिये एवं शारिये मर्दाओं की बाचान एवं उन में अंतर इसली क्लास में अपन ने वर्गी करण के बारे में बात की थी आज अपन इनमें पैचान कैसे की जाती है कि किस तरह से अपने खेट की मर्दा लवनिये है या शारिये है उसकी पैचान कैसे करेंगे और उनमें अंतर क्या होता है उसके बारे में आपर बात करें द किसकी बात कर रहे हैं बता क क्ला ओ everyone तो बता चाजुस का मुलब हुता है छक्फू और ट्रस्टाम दिंधी कहते हैं कि क्या दें जाता ही शेर्ट्म आपन सिर्फी मिद्धन को देख सकते हैं कि परचार करने के लिए अपने पास में कुन से लक्षन देखेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगें भाई में लवण की सबेध भूरी रंकी प्रत होती है राक की समान दिखाई दिती है पत्तियां पुदर में पूद ऊता है उसको सिंस्थी निले रंकी होती ये और उसे किनारे में जली और जल्वक जलै AH झो आदे जर जले वे उसको बोलते हैं जुलसे उए किनारे झो उख छे देखंए टिता पत्कियों में एकोंसा रौब क्लोरोसिस रौब बहुते हैं टाहर सिन सकते हैं तरह Node किम नेला किनारे जुलसे इते हैं तरह आपके थित पृच नोर्श हैं अधिती कौन सा क्लोरोसिस वतलब पार्ण हरत की कमी और उतक से उतको की कमी या उतक की म्रत्यू हो जाती है जता जल की कमी हो जाने से पोदे क्या दिखाए देते हैं मुर्जे वूए दिखाए देते हैं अब बात करते हैं पन शारे मर्दाओं में चाक्षुस लक्षन सामाने तो देखा गया है कि शारे मर्दाओं की पैशान करना बहुत खटिन होता है फिर भी कुछ ऐसे आखों से देखे जाने वाले लक्षन हैं जिनकी साहिता से अपन शारे मर्दाओं को जान सकते हैं जैसे वर्षा में जल काफी समय तक बरा रहता है अगर अपने खेत की मर्दा कुंसी वटाओं शारिये है तो उस कंडीशन में जब वर्षा होती है तो वर्षा का जल अधिक समय तक उस मर्दाओं की सता पर भरा रहता है तता सूखी धरारे पढ़ जाती है जब वो पानी आपका सूख जाएगा तो वहाँ पर धरारे पढ़ जाती है तता पत्यों का रंग कुन सा होता है? हरा रंग होता है कुन सा होता है? हरा रंग जब कि यहांपर कुन सा होता है? नीला रंग होता है कुन सा होता है यहांपर? नीला रंग होता है ये अपने पास में लवणिये मर्दाओं के चाक्षिस लक्षण और शारिये मर्दाओं के क्या है उटा चाक्षिस लक्षण है क्लियर अब अपन बात करते हैं लवणिये एवां शारिये मर्दाओं में अंतर लवणिये एवां शारिये मर्दाओं में अंतर clear तो यहां पर बात करेंगे पन किसके अदार पर इन बिन्दों के अदार पर अब से पहले बात करेंगे पन EC के अदार पर फिर बात करेंगे पन ESP के अदार पर फिर बात करेंगे पन PH के मान के अदार पर फिर बात करेंगे पन किसमें म्रदा सुधार कैसे किया जाता है किन विदियों से किया जाता है उसके अलाव अपने आपर बात करेंगे फिर अपना होगा कि कौन-कौन से लमड उपस्तित होते हैं उसकी बात करेंगे विदुत अब गटे मिलाने पर क्या किरिया होती है उसके बारे में बात करेंगे अपन देखे वच्छों EC के मान के अदार पर अंतर करेंगे PSP के मान के अदार पर अंतर करेंगे PS के मान के अदार पर अंतर करेंगे क्या किया है अपन ने लवणिये शारिये और लवणिये शारिये मर्दाओं की परिवार से अपन ने दी है पिर मर्दा सुधार की ऐसी मर्दा है तो उकिन विजियों के दुवारा सुधारा जा सकता है पिर बात करेंगे कि कौन कौन से लवण उसमे अधिक्ता से पाए जाते हैं पिर बात करेंगे अपर किसकी विदुत अप गटे मिलाने पर इसकी बात करेंगे बटा विदुत अप गटे मिलाने पर क्या होता है इसकंदन होता है या और कुछ किरिया होती है और लास्ट बिंदू है अंतर का उच्छ प्राशन दापर जड़ों में क्या प्रभाव होता है इसके बारे में मैं आपको बता चुका तो यहाँ पर इन बिंदू की साहिता से अपन क्या करेंगे लवनिय एवां शारिय बर्दाओं में अंतर इस्पस्ट करेंगे तो देखे बिटा इसी क्या है आपकी विदूत चालता इसी क्या है विदूत चालता जिसमें लवनिय बर्दाओं का चार डेसी सिमोस मिटर इनवर्स से क्या होती है अधिक होती है कितने ताप पर 25 डेसी सिमोस मिटर इनवर्स से अधिक होती है कितने ताप पर 25 डिगरी सेंटीगर ताप पर 25 डिगरी सेंटीगर ताप का मतलब है 25 डिगरी सेंटीगर ताप का मतलब क्या होगे मिटरा कमरे के ताप पर क्या होगया कमरे के ताप पर फिर बात करें पन एसी सबसे एसी का मतलब क्या हुआ विदूत चालता क्या हुआ विदूत चालता इसी इलेक्ट्रिकल कंडेक्टिविटी हिंदी में विजुद चालता मात्रत डेसी सिमोंस मिटर इन्वर्स तो चार इसका मान है इससे अधिक किस्म होता है लवणिये में कितने ताप पर 25 डिगरी सेंटीर ताप पर फिर वागत करें पर शाय के लिए तो चार डेसी सिमोंस मिटर इन्वर्स से कम होती है कितने ताप पर 25 डिगरी सेंटीर ताप पर अब आंथी ESP ESP क्या होती होती है एक्सेनजेबल सोडियम परसंटेज विनमे शील सोडियम परतिसथा क्या गहیंगे विलमेसील, सोडियम, परतिसक्ता तो देखे बटाँ इसमें ESP का मान क्या होगा ESP यहाँ पर 15% से क्या होगी कम होगी जब कीदर क्या होगा 15% से क्या होगा अधिक होगा बाद क्लेरे को दिकर PS का मान आपको पता इतना है 8.5 से क्या है कम है जब कीदर क्या होगा 8.5 से क्या है अधिक है वही परिवासा के मान आपको यहां रखने है जो परिवासा दीती है अपनने वही मान आपको लवने में वही मान आपको शारिये में रखके क्या करना है अंतर करना है पिर बात करें अपन मर्दा सुधार की तो मर्दा सुधार के लिए यहां पर क्या यांत्रिक विदिया मतलब जो टेक्टर वगेरा से अपन जुदाई करते हैं ऐसी विदिया पर यहां पर काम में लेते हैं लवणिये मर्दा को सुधारने के लिए कौन सी यांत्रिक विदियां काम में ली जाती हैं जबकि यहां पर यांत्रिक विदियों के साथ साथ रासाइनिक विदियां भी काम में ली जाती हैं आईवा समझ में EC का मान, ESP का मान, PS का मान और फिर अपने कि इस मर्दा को सुदा रहेंगे कैसे तो यहां पर यांत्रिक विधियां इधर इसमें इक्षारिये में यांत्रिक के साथ साथ रास्ता एनिकी विधियां भी डिप्ते की जाती है यहां पर NAC, sodium chloride और sodium sulfate क्या नावे बिटाइन थे, sodium chloride और sodium sulfate लवण अधिक्ता से पाए जाते हैं जबकि यहां पर कोन सा sodium carbonate लवण अधिक्ता से पाया जाता है sodium chloride और sodium sulfate लवण किसमें? लवण यह मर्दा में, जबकि sodium carbonate किसमें? शारी है मर्दा में, clear अब आता है विजुद अब गटे मिलाने पर कि अपना मर्दा है, मर्दा की सतर पर जल है तो क्या बनिगा हो? मर्दा वीलियन क्या बनिगा हो? मर्दा वीलियन तो उसमें अपनने कोई भी विजुद अब गटे मिला दिया अब बात आती, विजुद अब गटे क्या होता है? एसा वीलियन या एसा पदार्द जो जलिये विलियन में किसमें आईनों में विवाजित हो जाता है क्या क्या लाता है? विजुद अब गटे कल आता है अगर अपनने मर्दा में क्या मिला दिया विजुद अब गटे कौन सी में? लवनिये में और शारिये में तो कौन सी क्रिया होगी यहाँ पर जो उत्ती उसको बोलते हैं उन्नी पिंडन उन्नी पिंडन मतलब यह पढ़ चुकी अपन पहले उन्नी पिंडन का मतलब होता है मृदा वीलियन में विधित अपगटे मिलाने पर मृदा आइनों का समुवों में परिवर्ति तो हो जाना क्यालाता है उन्नी पिंडन और उनका तूट जाना वी उन्नी पिंडन तो नवणी मृदा में विधित अपगटे मिलाने पर क्या हो जाता है उन्नी पिंडन हो जाता है जबकि शारिय मर्दा में विजद अवट्टे मिलाने पर मर्दा क्या होता है प्रकिन्नन हो जाता है क्या हो जाता है प्रकिन्नन हो जाता है टूट जाती है कड़ों में बिखर जाती है क्या कहेंगे उसको मर्दा प्रकिन्नन आपने प्रकास प्रकिन्नन पढ़ा होगा तो सेम चीज होई है मृदा पर किर्णन मृदा के करणों का विवाजत होना किसकी उपस्तिती में विद्ध अबगटे की उपस्तिती में यहाँ पर उच्च प्रासरदाब में जो आपकी जड़ है पादप की उस पर क्या पढ़ता है बुरा प्रबाव पढ़ता है इदर भी सेमेज बुरा प्रबाव पढ़ता है अंतर में उच्च प्रासरदाब होने पर उसकी जड़ पर भी बुरा प्रबाव पढ़ता है लिर बेटा इस तरह से इन बिंदों की साहिता से क्या कर लिया बने लावने एवां सारे मर्दाओं में अंतर कर लिया इससे पहले इनकी पैचान की थी लियर उमीद करता हूं कि आज के दोनों टोपिक आपको समझ में आया होंगे आज के लिए इतना ही वीडियो को लाइक कीजिए सेर कीजिए सबस्क्राइब कीजिए टेंक्यू क्लास